बरेली 2041 को साकार करने के लिए कम्पोजिट मोबिलिटी प्लान पर हुआ मंथन। बदायूं रोड पर बनेगा मॉडर्न बस अड्डा, ताजनगरी का सफर होगा आसान। शहर में छोटी इलेक्ट्रिक बसें चलाने को तलाशी गई संभावनाएं। शहर के आसपास छह बड़े दुर्घटना प्रभावित ब्लैक स्पॉट होंगे तत्काल ठीक। हाई डिमांड ट्रैफिक कारीडोर में जाम से निपटने के होंगे इंतजाम। मुख्यमंत्री के निर्देश पर शहर को स्मार्ट बनाने की दिशा में बढ़े कदम। बरेली, 17 जनवरी। तारांकन। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर बरेली ने स्मार्ट बनने की दिशा में एक कदम और बढ़ा दिया है। 20 वर्ष की संभावनाओं को गति देने के लिए कंसल्टेंट यूएमटीसी द्वारा बनाई गई कंप्रहंसिव मोबिलिटी प्लान पर आयुक्त संयुक्ता समद्दार ने नगर आयुक्त निधि गुप्ता, वीसी BDA जोगिंदर सिंह और सचिव योगेंद्र कुमार, अपर आयुक्त अरुण कुमार, SP traffic Ram Mohan, chief engineer PWD Sanjay Tiwari, NHAI, railway विभाग, रोडवेज के साथ की गई गहन मंथन। अब बदायूं रोड पर मॉडर्न बस अड्डा बनेगा। इससे ताज नगरी आगरा समेत राजस्थान जाने का सफर आसान हो जाएगा। रोडवेज के क्षेत्रीय प्रबंधक को सात दिन में बदायूं रोड पर बस अड्डा बनाने का प्रस्ताव देने के निर्देश दिए गए हैं। बस अड्डा बनाने के लिए बरेली विकास प्राधिकरण ने एक दशमलव छह नौ तीन हेक्टेयर जमीन उपलब्ध कराने का प्रस्ताव भी बैठक में दिया है। शहर में बढ़ते ट्रैफिक को देखते हुए हाई डिमांड ट्रैफिक कारीडोर की समीक्षा कर जाम से निजात दिलाने वाला कारीडोर बनाने को कहा गया है। इसके अलावा छोटी सड़कों पर मिनी इलेक्ट्रिक बसें चलाने की संभावनाएं भी तलाशी जा रही हैं, जिससे कि शहर में ग्रीन और इलेक्ट्रिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा दिया जा सके। निजी वाहनों की सड़कों पर भीड़ को कम किया जाए। मंगलवार को कंप्रीहेंसिबिलिटी प्लान को लेकर हुई बैठक में कमिश्नर संयुक्ता समद्दार ने बरेली और उसके आसपास बड़े दुर्घटना संभावित ब्लैक स्पॉट वाले क्षेत्र मयूर वन चेतना केंद्र, बिलवा, रिथौरा, नवादा, रामगंगा, झुमका तिराहा को तत्काल दुरुस्त करने के निर्देश दिए हैं। कमिश्नर ने कंप्रीहेंसिव मोबिलिटी प्लान बनाने वाली संस्था को 12 मीटर से कम की सड़क का पीडब्ल्यूडी, बीडीए, एनएचएआई, बीएससीएल के साथ सत्यापन कर रिपोर्ट देने के निर्देश दिए हैं, जिससे वहां छोटे पब्लिक वाहनों को चलाकर शहर में बढ़ते वाहनों की भीड़ को कम किया जा सके। नाथनगरी कारीडोर को लेकर किया गया power point presentation. City development plan के लिए मेनहॉट सिंगापुर कंपनी ने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के जरिए कंप्रीहेंसिव मोबिलिटी प्लान नाथनगरी कारीडोर का प्रेजेंटेशन किया। इसमें शहर के साथ नाथ मंदिरों को जोड़ने के लिए एक सर्किट तैयार किया गया है। श्रद्धालुओं को नाथ मंदिरों में दर्शन के लिए बरेली जंक्शन रेलवे स्टेशन से चलने वाली इलेक्ट्रिक बस ले जाएगी। सातों मंदिरों के कारीडोर के विकास कार्य को तीन अलग अलग भागों में बांटा।